हाई गाईज वेकम बाक टो माचायल देडवेंचर हैड्स पर आद में आपको शेयर करने वाला हूं सोचल मीडिया पर बहुत वाइलर हो लिए एक तस्वीर तो गाईज अब हमें लटक कर चिपकली को निगल गया एक साफ तो गाईज इस वीडियो में आपको पूरी चानकार दूँगा इस साफ के बार में की चिपकली को कैसे निगलता है तो गाईज वीडियो सुड़ करने से पहले अगरा में चैनल पर नए है तो प्लीज मचाय को सब्सक्राइब कर दीजे और बैल अकर प्रस कर दीजे ताकि मेरी वीडियो की निटिविकाशन तरसे पहले पास सक तो आइज वीडियो पर इन दिनों एक तस्वीर वाइलर हो रही है जिस देखकर हल कोई एहरान है जरसल एक कार्पेट पाइथन विसाल चिपकली को आवा में लटकते हुए निगल रहा है अधिगर घर की चत में लटका हुआ है और उसके मूँपे चिपकली है इसे ड़ा दिने वाली तस्वीर को खूब सेर किया जा रहा है तो आइज डैली मेर की खबर के मताबिक यह गटना कुईसलेंड के नाबोर्ड में काई स्केर सेंक्चियर पर रिटार्मेंट विलेज की है रिटार्मेंट विलेज ने मंगलबार को अपने फेस्बुक पर लिखा यह एक निवासियों को पिछले अफ़ते काफी कुछ देखने को मिला एक कारपेट पाइथन के घर के दरवाजे पर रटका हुआ था और उसके मूपद चिपकली थी वैस चिपकली को निगल रहा था अजगर काफी लंबा था इस नजारे को देखते हुए कई लोग डर भी गए इस तस्वीर को रिटार्मेंट विलेच के एक कारिकरता ने अपने फॉन में कैज किया जिसके बाद मैं सोचल मेडिया पर सेयर कर दिया गया इस तस्वीर पर लोग ने अलग-अलग परतिक्रायद दे रहे हैं एक यूजर ने लिखा क्या सांदार तस्वीर है वहीं एक अन्ये ने लिखा ये नजारा देखकर वहां के लोग डर गए होंगे तो वाइस साप तो वैसे अलग-अलग प्रकार के होते हैं पर मैं आपको साप के बारे में कुछ रोचक तथे शियर करूँगा तो वैस दुनिया का सबसे खतरनाक साप स्क्वाइ कॉरर वाइपर है जो हर साल किसी भी अन्ये साप की तुर्णा में अधिक लोग को काड़ता है एक मिर्ट्र साप का मिर्ट्र सिर्व अपनी मौत की कुछ घंटे बार भी कट सकता है इसलिए मरेवे साप के सिर्व से दूर रहना चाहिए पर ग्यानिकों के साप चार पैर वाले सिर्व साप पूर्वत से विक्सित हुए हैं लेकिन समय के साथ सापों ने अपने पैर गवा दिये वा ये रहेंगने वाले जीव बनकर उभरे एग्यानिकों का माना है इंसान के सापों के डढ़ने के कारण ही साप इंसानों से अधिक काड़ते हैं इंसानों में साप का ड़र दुनिया भर के सबसे आम फोबिया में से एक है साप का स्रीर जितना गरम होता है उतना ही जल्दी यह अपने सिकार को पचा सकते हैं आम तो रपस साप को अपना बोजन पचाने में तीन से पास दिन लगते हैं एनाकॉंडा जैसे सापों को अपना बोजन पचाने में कई अफ़ते से लेकर महीनों तक लग जाते हैं दुनिया की एनाकॉंडा साप की पाचन के लिए सबसे दीमी है दुनिया का सबसे भारी साप एनाकॉंडा है इसका वज़र 595 पांड, 270 किलो गराम और ये 16 फीट, 5 मिल्टर से दिक लंबा हो सकता है आपको जानकर रहनानी होगी एनाकॉंडा साप इंसान का भी सिकार कर सकता है वे इंसानों के साथ-साथ हीरान, लॉमड़ी, उद्विलाव, इत्तियादी को निगल सकते है साप अपना बोजन चबाने के बज़ए निगलते है च्योंकि साप के मुझे चबाने वाले दाथ नहीं होते है साप के जबड़ी निचले होते है जिस करण से वे अपने से से बड़ा सिकार भी निगल सकते है साप को जानकर हडानी होगी साप के आंतरिक कान होते है लेकिन बाहरी कान नहीं होते जुनिया में साप की लगबग तीने ज़ट विबिन परजातियां पाई जाती है साप साल में कई बार अपनी तुच्वा बदलते हैं और सरीर की पुरानी तुच्वा को सरीर से भाव निकाल देते हैं इसे केचुली कहा जाता है साप की कुछ परजाती हैं जैसे कोबरा और ब्लैक मामबाज अपने सिकार को मानने के लिए विस्क का उपयोग करते हैं क्या आप जानते हैं साप सुनने के लिए अपने जीब का उपयोग करते हैं साप की परजाती अजिगर अपने सिकार को मानने के लिए सिकार के चारोड कसकर कुंड़ी मार लेती है मैं कुंडी के दवाव से सिकार का दम घोट मार देती है पाइटन स्नेक का दुनिया का सबसे विसाल का है सांप का जाता है आपकी जानकारी के लिए बता दें यह सांप लंबाई में 8.7 मीटर 28 फूट से भी अधिक बड़े हो सकते हैं सांप की टोचा चिकिनी वा सूखी होती है दुनिया बर में विश्याले सांपों की संख्या लगबग 7.25 पर जाती हैं एक छोटे अकार के सांप को अपने बोजन बचाने में 3-5 दिल लगते हैं वे इन सांपों की प्रिये बोजन चूहें वहां खड़गोस्त के बच्चे होते हैं दुनिया में सबसे बारी सांप एनाकॉंडा है इसका वजन 5.95 पांड से भी अधिक हो सकता है एनाकॉंडा सांप पानी के नीचे 10 मिनट तक अपनी सांस लोग सकता है क्या आप जानते हैं सांप अपनी आखों खोल कर सोते हैं दुनिया के सांप से जरीला सांप किंग कोबरा है जो भारत से लेकर समूचे एसिया में पाया जाता है भारत में इसे काला नाग, नाग देटा, इत्तियादी नामों से जैना जाता है आपको जानकर रहना नहीं होगी सांप एक साल में 40,000 से अधिक लोग को मारते हैं दुनिया के 10 सबसे कातर सांप उस्ट्रेलिया में पाय जाते हैं जिसमें ब्लैक मामबा से लेकर किंग कोबरा सामिल है सांप अपना मुँग 150 जीवी तक खोल सकते हैं सांप दो साल तक बिना बोजन के जीवीच रह सकते हैं तो वैस यह ते कुछ रोचेक तथे सांपों से जुड़े होएं तो वैस आजकिर से उतना ही मैं बिलूँगा आपको अगली यूसफुल वीडियो के साथ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करें और प्लीज समचाने को जरूर सुस्क्राइब करें बाई टेक क्यर